अंबिकापुर में एक जगह है गांधीनगर, इस क्षेत्र में रहने वाला बालक विक्की मालाकार, विक्की अखबार बांटते हैं। इस वक्त हम अंबिकापुर के एम जी रोड में खड़े हैं जहां विक्की अखबार बांट रहे थे। इस बच्चे की खासियत यह है कि इसने इतनी कम उम्र में दो गोल्ड मेडल जीते हैं। नेशनल स्कूल गेम्स में दो गोल्ड मेडल विक्की को मिले हैं ड्रॉप रो बॉल में। इसके साथ ही विक्की बास्केटबॉल भी खेलते हैं और बास्केटबॉल में भी स्टेट चैंपियनशिप में इन्होंने कई खिताब जीते हैं। बड़ी बात यह है कि विक्की के परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, जिस वजह से विक्की सुबह उठते हैं पाँच बजे और शहर में घूम घूम करके अखबार बांटते हैं और दिन भर अपने पिताजी के फल के ठेले में उनका साथ देते हैं।
करीबन चार साल हो गया बास्केटबॉल खेलते हुए। फिर मेरे कोच राजेश प्रताप सिंह ने मुझे कहा कि तुम्हें कुछ और गेम, मिक्स गेम भी खेलना चाहिए, ड्रॉप रो बॉल। फिर मैंने ड्रॉप रो बॉल खेलना स्टार्ट किया। फिर मैं ड्रॉप रो बॉल की कोच प्रियंका पैकरा ने मुझे ड्रॉप रो बॉल खेलना सिखाया। करीबन ड्रॉप रो बॉल खेलते हुए एक साल हो गया होगा। ड्रॉप रो बॉल में गया था मैं, शुरू में गया था बिलासपुर स्टेट, उसके बाद मैं नेशनल हो गया राजस्थान, राजस्थान में गोल्ड लगा और अभी गया था भोपाल, भोपाल में गोल्ड मेडल लगा।
आप समय कैसे निकालते हैं? आप सुबह अखबार बांटते हैं, फिर पिताजी के साथ भी रहते हैं, फिर अपनी प्रैक्टिस कैसे करते हैं?
समय तो निकालना पड़ता है सर। सुबह पाँच बजे इधर आ जाता हूँ, पाँच बजे सात बजे तक। फिर अभी बाट के पेपर जाऊँगा ग्राउंड सात से नौ, उसके बाद फिर घर जाऊँगा, नहाऊँगा, खाऊँगा, उसके बाद फिर चल जाता हूँ पापा का हाथ बटाने दस बजे से लेकर तीन बजे तक। उसके बाद तीन बजे घर जाऊँगा, फिर खाना खाऊँगा, उसके बाद फिर प्रैक्टिस में अपने ग्राउंड चले जाता हूँ।
मतलब पूरा दिन आपका जो शेड्यूल है वो काफ़ी बिजी रहता है, सुबह से शाम तक काफ़ी व्यस्त रहते हैं। विक्की, ये क्यों करना पड़ रहा है? इतनी छोटी सी उम्र में अखबार क्यों बांटना पड़ रहा है?
पैसे कम पड़ जाते हैं, ऐसा नहीं है। हमारे कोच राजेश प्रताप सिंह हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, जैसे कि किट, शूज़ वगैरह दिलाते हैं हमारे लिए, मगर ऐसे कई ज़रूरत हैं, जैसे कि स्कूल स्कूल की फ़ीसें हो गई, स्कूल की फ़ीसें हो गई और बुक वगैरह, इनके वजह से मैं पेपर बांटता हूँ।
कि, कि घर में परिवार में कितने लोग हैं जिनका पालन पोषण पिताजी करते हैं?
हमारे घर में मेरी दीदी, मेरे बड़े भैया, मैं, पापा, बस हम चार हैं सर।
कमाने वाले कितने लोग हैं?
कमाने वाले सर एक है, मेरे पापा और मैं।
पापा कमाते हैं, आप भी उनका हाथ साथ बटाते हैं। कैसा लगता है कि आज आप अखबार बांट रहे थे, बहुत कम उम्र है आपकी और आज आपको दो गोल्ड मेडल लग चुका है, कैसा लगता है और आगे कहाँ जाना चाहते हैं?
आगे मैं और खेलना चाहता हूँ। अच्छा लगता है खुद से कि गोल्ड मेडल लगा है, लेकिन प्रैक्टिस से भी होता है इंसान का। सब हमारे कोच कोच ने हमें अच्छा सिखाया, इसलिए आज मैं यहाँ हूँ। मेरे कोच को धन्यवाद देना चाहता हूँ, राजेश प्रताप सिंह सर को।
सुबह उठ कर के अखबार बांटते हैं, अखबार बांटने के बाद पिताजी के साथ दिन भर रहते हैं और और इस बीच में समय निकाल करके विक्की प्रैक्टिस करते हैं। और आज नेशनल गेम्स में दो गोल्ड मेडल इन्होंने पाया है और घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण विक्की को काम भी करना पड़ता है। तेज दीपक गुप्ता, ईटीवी भारत, Surguja.